Hello friends, welcome to education with Priya. तो फ्रेंड्स, ये वीडियो उनके लिए है जिनके एग्जाम चल रहे हैं या फिर जिनके एग्जाम होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जो एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? तो जो मगध साम्राज्य का उत्कर्ष हुआ था वो छठवीं सदी ईस्वी पूर्व में हुआ था। और जो मगध साम्राज्य के संस्थापक थे वो थे बिंबिसार, और जो बिंबिसार की राजधानी थी वो थी राजगीर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1924 अधिवेशन से महात्मा गांधी द्वारा मात्र एक बार अध्यक्षता की गई, यह अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो यह अधिवेशन हुआ था बेलगांव में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विश्व का सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार कौन सा है? तो विश्व का जो सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार है वो है गोल्डन पांडा पुरस्कार। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस राज्य को अत्यधिक कुपोषण के कारण भारत का इथियोपिया कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश राज्य को अत्यधिक कुपोषण के कारण भारत का इथियोपिया कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहाँ स्थित है? तो जो भारतीय विदेश व्यापार संस्थान है वो नई दिल्ली में स्थित है। और भारतीय विदेश व्यापार संस्थान की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ तिरसठ को। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े खारे रेगिस्तान में से एक कच्छ का रण भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जो कच्छ का रण है वो गुजरात में स्थित है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह है वो मेरठ से प्रारंभ हुआ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या काम है? तो शरीर में हीमोग्लोबिन का ऑक्सीजन का परिवहन करना है। तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन करने का काम करता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? तो भारत में कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, हर्ट्ज क्या मापने की यूनिट है? तो हर्ट्ज तरंगों की आवृत्ति को मापता है। तो हर्ट्ज तरंगों की आवृत्ति मापने की यूनिट है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता किंतु प्रचक्रण होता है?
तो न्यूट्रॉन न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान नहीं होता है और कोई आवेश नहीं होता है न्यूट्रॉन में, किंतु प्रचक्रण होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मृदा में धान की पैदावार बढ़ाने वाला मुक्त जीवी जीवाणु कौन सा है? तो जो मृदा में धान की पैदावार को बढ़ाते हैं वो है एनाबीना मुक्त जीवी जीवाणु। तो एनाबीना धान की पैदावार को बढ़ाने वाला जीवाणु है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा, लार किसके पाचन में सहायक है? तो लार स्टार्च के पाचन में सहायक होता है और लार में एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम है टायलिन। तो लार में टायलिन नाम का एक एंजाइम पाया जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, के सी नायडू कप किस खेल से संबंधित है? तो के सी नायडू कप क्रिकेट खेल से संबंधित है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्लेइंग इट माय वे नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो प्लेइंग इट माय वे पुस्तक के लेखक जो है वो है बोरिया मजूमदार। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? तो ऋग्वेद में जो सबसे पवित्र नदी माना गया है वो है सरस्वती नदी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्री परिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? तो संविधान का अनुच्छेद 75 मंत्री परिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अभिप्राय है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था का अभिप्राय है सरकारी एवं निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, टाटा टेक्नोलॉजी नए नवाचार को प्रोत्साहित करने के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया गया है? तो टाटा टेक्नोलॉजी नए नवाचार को प्रोत्साहित करने के लिए मणिपुर राज्य के साथ समझौता किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तो बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को तक्षशिला भेजा था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से किसका उत्पादन होता है? तो प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने के लिए विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बारदोली सत्याग्रह का 1928 का नेतृत्व किसने किया था? तो जो बारदोली सत्याग्रह है उसका 1928 का जो नेतृत्व किया था वो किया था वल्लभ भाई पटेल ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी पदाधिकारी को संसद के सदस्य नहीं होने पर भी उसे संबोधित करने का अधिकार है, तो वो अधिकार है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय इस्पात की महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो जो भारतीय इस्पात के महासचिव हैं वो आलोक सहाय नियुक्त किए गए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मरणोपरांत प्रथम भारत रत्न किसे दिया गया? तो मरणोपरांत जो भारत रत्न दिया गया है प्रथम, वो दिया गया है लाल बहादुर शास्त्री को। और जो भारत रत्न की स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ चौवन को। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।